बадशा अकबर कामकाज के अलावा भी कई चीजों के बारे में बीरबल से बात्चीत किया करते थे। ऐसे ही बैठे बैठे एक दिन बाधशा ने बीरबल से पूछा कि इस दुनिया में सब से बड़ा हथियार तुम्हारे हिसाब से कौन सा होता है। इस बात के जवाब में बीरबल ने कहा कि संसार में आत्म विश्वास से बड़ा हथियार कुछ और नहीं हो सकता है। यह बात अकबर के समझ में नहीं आई लेकिन फिर भी उन्होंने कुछ नहीं कहा। उनके मन में हुआ की समय आने पर इस बात की परक की जाएगी। कुछ दिनों बाद राज्य में एक हाथी बेकाबू हो गया। पता करने पर समझ आया कि वो पागल हो गया है। उसे कर्मचारियों ने जंजीरों से जकर लिया था। इसकी खबर जैसे ही बादशा को पहुची तो उन्होंने सीधे महावत से कहा कि जब भी तुम्हें बीरबल आता दिखे तो हाथी की जंजीरों को खेल देना। यह सुनकर महावत हैरान हो गया लेकिन बादशा का आदेश था इसलिए सिर जुका कर चला गया। अब अकबर ने बीरबल को महावत के पास जाने के लिए कहा। पादशा ने मेरी आत्म विश्वास वाली बात को परखने के लिए ही इस हाथी को मेरे पीछे छुड़ने का आदेश दिया होगा। अब बीरबल इधर उधर भागने की सोच रहे थे, लेकिन इसा कुछ हो नहीं पाया। सामने से हाथी आ रहा था और अगल बगल में भाग कर जाने की जगा नहीं थी। इतने में हाथी बीरबल के काफी करीब पहुँच गया। तभी बीरबल ने सामने एक कुट्टे को देखा और उसे टांगों से पकड़ कर हाथी की तरफ फिक दिया। कुट्टे चीखते हुए हाथी से टकराया। उसकी ऐसी चीखे सुनकर हाथी वापस ओल्टी दिशा में भागने लगा। कुछ ही देर में इस बारे में बादशा अकबर को पता चला, तब जाकर उन्होंने माना कि आत्मविश्वासी मनुश्य का सबसे बड़ा हतियार है।